ज़्याम दिना है 26 और एकानवे का HCF तथा LCM क्या करें HCF मतलब होता है महत्ताम और LCM मतलब होता है लगुत्ताम HCF का मतलब हो जाएगा High Common Factor और LCM का पूरा नाम है Lower Lower, Lower, Multiple तुझ्षाम से देखो क्या करना है 26 और एकानवे का HCF लिए जो तरीका हम दोनों तरीका को बता देते हैं ठीक है जो ठोबी समझ में आएगा अपना बनाना को दिकरना है देखो सबसे पहले क्या करना है 26 को लिख दी 23 को लिख दी इसको बनाना है दू से कितना आ जाएगा 13 नहीं भी लिख सकते हैं लेकि लिख देना है कारण की इसमें ECF में बहुत हिसाब में लगता है तो देखो 26 तो 26 बराबर क्या लिखेंगे 2 गुना 13 गुना 1 फिर देखो 1 आनवे 1 आनवे को क्या लिखना है 7 से 13 अब 13 से खिला दिये तो कितना हो गया 13 बर में कड़ गया तो लिख देना है 1 आनवे क्या गया है 1 आनवे बराबर होगा 7 गुना 13 7 गुना 13 गुना यहीं चीज़ आया है दोनों का तो देखो क्या है जो दोनों में मिल रहा है देखो इसमें भी 13 है इसमें भी 13 है तो क्या हो जाएगा दोनों में 13 हो गया तो लिखना है 10-6 आप ए wenn yam पराबर किया होगा एसी एफ बराबर किया होगenment एलसीअभ निकलना है यह बराबर किया होजाएगा दू गुना क्या होग्जर इसको लिख दिये दू गुना तो किसको लिखना इधर वाला साथ गुना ये दोनों में एक लिखना काहे की एस यह पेक आया दोनों का गुल घेरा लगा दिए तो एक लिखना गुना करेंगे 1391 दुना के 182 कि जोनों हो गया अगर ये लिख से अगर ये हिसाब समझ में जिसको नहीं आहा कि लिखना से को यहां दिखते रहना है नहीं समझा तो फिर है दूसरा निया कोई जरूरी नहीं है यहां तो जानता है कि हर हिसाब बहुत नियम से बनता तो कोई भी नियम से बना देने से हिसाब बन जाएगा और नंबर जितना मिलने का है जितना अंकर आएगा फुल ही मिलेगा क्या करना है 26 को इधर लिख देना जो बाड़ा है उसको बीच में लिखना है कि इतना बार में आएगा 26 के 26 दो बार में नहीं तीन बार में 26 या 78 कि इतना आ जाएगा घटाएंगे तो एक अंबे में 78 जाएगा 13 महत्तम निकार रहे हैं अब यही तो 26 को यहां लिखा जाता है महत्तम तेरा दुना के क्या होगा 26 तेरा दुना के हो गया 26 में छे गया कटकू दू में दू गया काटकू लिख दे लिखना है अता एच की एफ बराबर कितना आया तेरा इंसर बोल रहा है LCM भी ज्याद करें तो LCM निकालने का एक असाम सा तरीका हम बता देते हैं क्या करना है 26 को एक अनबे से गुना कर देना 26 गुना एक अनबे जो चीज़ पराशन में है 26 गुना एक अनबे कर दिए इंसर कितना आया इस तेरा आही ठो तेरा यहां लि भी हिसाब को दोर नियम तीन नियम से बताया जाता है जो समझ में आएगा अराम से बना लेना है